हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होप अच्छे होंगे। Welcome to Jaishi tarot. I hope आप सभी अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। आज हम देखते हैं आपके पर्सन की current thoughts और फीलिंग्स क्या हैं इस वक्त आपके पर्सन की, अभी हम देखेंगे। प्लीज़ गाइड करें angels. Okay, all right, oh oh, okay okay. आपके पर्सन तो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा हर्ट नज़र आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कुछ अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें जो है वो अचानक से उनके लाइफ में हो गई, कोई ना कोई टावर मोमेंट उनके लाइफ में आया। I think अगर आप लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा अनबन चल रही है तो कुछ लोगों के बीच में तो बहुत भयंकर वाला झगड़ा हुआ है, जिसके चलते आपके पर्सन ने आपके साथ सारे रिलेशनशिप, उनका ऐसा कहना कि मुझे नहीं रखना, मुझे निकल जाना इस रिलेशनशिप से। और उनको ऐसा भी लगता है जैसे कि ये रिलेशनशिप बहुत डिस्टर्बेंस दे रहा है, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, शायद हमारा अलग हो जाना ही बेहतर है। कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप से निकलने का सोच रहे हैं। जितने भी पॉसिबिलिटीज़ थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। आप आ, मैं अगर बात करूं यहाँ पर तो ऐसा लग रहा है जैसे कि आ, एक एक होता है ना कि जितने भी हमने आ, एक होपफुल अपने माइंड में एक पॉजिटिव वाइब बनाई हुई है कि यार एक दिन सब बैलेंस हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, कहीं ना कहीं वो मिस आउट होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा लग रहा है रीडिंग टॉक्सिक रिलेशनशिप वालों की आ गई है यहाँ पर, जिनका बहुत ज़्यादा सिचुएशन जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई डिवाइन इंटरवेंशन हुआ है आप दोनों के बीच में या आपके पर्सन के साथ में, जिसके चलते ये रिलेशनशिप को उनको बहुत ज़्यादा ना प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उनके लिए। उनके मन में काफ़ी सारे माइंड में चल रहा है कि मुझे नहीं रहना है, बहुत हो गया, बहुत डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा है मुझे, मुझसे स्टेबल नहीं हो पा रहा है ये रिलेशनशिप। और ये देखिए बहुत ज़्यादा अफरा तफरी चीज़ों में हो गई है, बहुत ज़्यादा मुझे स्ट्रगल करना पड़ा है इस रिलेशनशिप में। सक्सेस ज़रूर चाहते हैं इस रिलेशनशिप में आपके पर्सन, होपफुल भी हैं कि शायद अभी भी उन्होंने उनके अंदर एक, एक होप है कि शायद आपके पर्सन और आपके बीच में जो है वो सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन कहीं ना कहीं जो एक सिचुएशन होती है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है आप लोगों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ लोग हैं जो कि आपके ब्रेकअप का या आपके बीच में झगड़ा होने का कारण हो सकते हैं, या आपका करियर या उनका करियर हो सकता है, दोनों के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा हो, या तो फिर यहाँ पर कोई ऐसी सिचुएशन हुई है जिसमें आपके पर्सन जो हैं वो बहुत ज़्यादा मजबूर दिखाई दे रहे हैं। कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें आपके पर्सन के साथ में आ, हुई हैं या उनके मन में ये चीज़ें चल रही हैं जिन, जिनसे वो हर्ट हुए हैं और उनके मन में इस वक्त जो है सिचुएशन पॉजिटिविटी कम और नेगेटिविटी ज़्यादा चल रही है।
समझ रहे हैं? सक्सेस ज़रूर चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, निकलना चाहते हैं इन सारी टॉक्सिक रिलेशनशिप में जितने भी प्रॉब्लम्स आई हैं उन सारी चीज़ों से यहाँ पर आपके पर्सन निकलना चाहते हैं। उनके थॉट्स जो हैं वो आपको लेकर पॉजिटिव तो हैं, बट कहीं ना कहीं उनको इन ये जो प्रॉब्लम्स बार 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 क्रिएट हो रही हैं ये उन्हें नहीं चाहिए। जैसे मैंने कि कहा अभी थोड़ी देर पहले कि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा उनके माइंड में हावी हो रखी है। इस नेगेटिविटी से निकलना चाहते हैं और इस नेगेटिविटी ने उन्हें काफ़ी ज़्यादा परेशान करके रखा हुआ है। डेविल, बहुत ज़्यादा नेगेटिव वाइब्स हैं आपके पर्सन की। ज़रूर कुछ ना कुछ उनके साथ इस तरीके की सिचुएशन अभी हुई है हाल ही में, जिसके चलते उनको ऐसा लग रहा है कि सब टूट गया है, सब ख़त्म हो गया है, सब बिखर गया है। इतने नेगेटिव वाइब्स, इतनी नेगेटिविटी मेरे आसपास हो गई कि मुझे इस इस रिलेशनशिप में नहीं रहना है, मुझे निकलना है। मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, करना पड़ता है। लेकिन देखिए मैंने कहा ना, सक्सेस चाहते हैं, होपफुल हैं कि सब ठीक होगा। डेफिनेटली वो चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप आगे बढ़े, ये रिलेशनशिप आगे जाए, ये रिलेशनशिप को वो मुकाम मिले जो मिलना चाहिए। लेकिन कुछ ना कुछ आ, ऐसा हुआ है या हो रहा है आप लोगों के बीच में, या कोई ऐसा तीसरा पर्सन है जिसके चलते आप लोगों के बीच में वो जो रिलेशनशिप बिल्ड होना चाहिए वो बिल्ड होने के बजाय टूटता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। और इसी के चलते आपके पर्सन जो है वो उदास हैं, दुखी हैं, अपसेट हैं, डिस्टर्ब हैं। नेगेटिविटी के चलते आपके पर्सन ने जो है अपने आप को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रखा है। बट ये देखिए होपफुल हैं। यहाँ पर कुछ लोगों के पर्सन आपको कॉल और मैसेज ज़रूर करेंगे, सक्सेस आप ही के साथ चाहते हैं। अगर यहाँ पर कोई थर्ड पर्सन है आपके उनके बीच में, या उनका करियर है या कुछ भी है जो आप लोगों के बीच में ये टॉक्सिक रिलेशनशिप को लाया है या ला रहा है या बार बार चीज़ें आ जा रही, डेफिनेटली उन सारी चीज़ों से कट ऑफ कर कर आपकी तरफ आगे बढ़ेंगे, इस नेगेटिविटी से बाहर निकल कर आपकी तरफ सक्सेस लेंगे, आपकी तरफ रुख लेंगे और यहाँ पर आपको ज़रूर कॉल और मैसेज आपका आपके पास आएगा। कुछ लोगों के पास with in eight hours, eight weeks और एट डेज़ में हो सकता है, या सिक्स, सिक्स नंबर भी यहाँ पर आया हुआ है, सिक्स और एट, यस। तो यहाँ पर एट नंबर और सिक्स नंबर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सिक्स डेट, सिक्स आवर्स या सिक्स वीक्स भी हो सकते हैं, ओके। बट यहाँ पर टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये थॉट्स और फीलिंग्स जो है उनके मन में जो चल रहा है इस वक्त, ये सारी नेगेटिविटी चल रही है कि यार ये क्यों हो गया, ये इस तरीके से क्यों टूट गया है, ये इतना क्यों टॉक्सिक रिलेशनशिप हो गया है, क्यों प्रॉब्लम्स चल रही हैं, क्यों सारी चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं हो रही, क्यों मुझे इतना ज़्यादा बर्डन फील हो रहा है, क्यों मुझे ही इतना ज़्यादा सफ़र करना पड़ रहा है। मैं चाहता हूँ कि ये रिलेशनशिप सक्सेस हो, मैं चाहता हूँ कि हमारे बीच में सब ठीक हो जाए, सारी चीज़ें बैलेंस्ड हो जाएं, सारी नेगेटिविटी निकल कर बाहर जाए, जितने भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं वो निकलें और मैं सक्सेस की तरफ आगे बढ़ूँ। सिक्स सिक्स की एनर्जी आई हुई है, बैलेंस की एनर्जी आई हुई है, बैलेंस चाहते हैं करना और बैलेंस होगा।
थोड़ा सा समय ज़रूर लग सकता है लेकिन बैलेंस होगा, क्योंकि यहाँ पर आपके पर्सन को चीज़ें समझ में ज़रूर आ रही हैं, जो भी उनके साथ में चीज़ें हो रही हैं, चाहे वो डिवाइन की तरफ से हो रही हों या उनकी तरफ से हो रही हों, समझ में उनको ज़रूर आ चुका है कि चीज़ें कहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, कहाँ पर नहीं क्रिएट कर रही। अपसेट ज़रूर है इस वक्त, यहाँ पर अपसेट ज़रूर हैं, खुश भी नहीं है इस रिलेशनशिप में, लेकिन एक होता ना कि हम नाराज़ हैं इसलिए हम बहुत कुछ बोलते रहते हैं, लेकिन मन ही मन में हम अपने पर्सन को भूल नहीं पाते हैं, मिस आउट बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी रहती, चाहते हैं कि हमारे पास वो आए, उनका कॉल और मैसेज आए और हम उनसे बात करें। लेकिन जब हम नाराज़ होते हैं, जब हम गुस्सा होते हैं, तो हमारी एनर्जी ये रहती, नहीं रहना है मुझे, नहीं करना है मुझे, कुछ भी हो जाए, कुछ भी ऐसा हो वैसा हो, मुझे ये रिलेशनशिप नहीं रखना। यहाँ पर आपके पर्सन के बीच में कुछ अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें जो हैं, जो कि बहुत ज़्यादा उनको परेशान कर रही हैं, थॉटलेस नहीं हो पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा थॉट्स से घिरे हुए हैं। और यहाँ पर मैक्सिमम जो थॉट्स हैं वो आपके पर्सन के नेगेटिव हो रखे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। बट कोई दिक्कत नहीं, नेगेटिव थॉट्स हैं, कुछ समय के हैं, चले जाएंगे और डेफिनेटली होपफुल है कि सब ठीक होगा और आपको कॉल मैसेज भी कर सकते हैं, ओके, या आपसे मिलने भी आ सकते हैं। इतना ज़्यादा परेशान हो जाएंगे कि वो आपसे मिलने भी आ सकते हैं, ओके। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको चुपचाप धैर्य बना के रखना है। कोई भी ऐसा कमेंट या कोई भी ऐसी कॉल मैसेज करके आपको ये सिचुएशन, हाँ ब्लॉक अगर आप लोगों ने एक दूसरे को कर रखा हो तो प्लीज़ दूसरे को अनब्लॉक करें, अदरवाइज़ चीज़ें कैसे कनेक्ट होंगी आप भी सोच के देखिए, ओके। आपको कुछ नहीं करना, चुपचाप पेशेंस रखें, अपने चीज़ों को फॉलो करना है, मैनिफेस्ट करना है, बैलेंस में रहना है, खुद को जितना हो सके उतना पॉजिटिव रहने की कोशिश करें। आपके पर्सन इन सारे नेगेटिविटी से निकल कर बहुत जल्दी आपकी तरफ कदम लेंगे, बहुत जल्दी आपकी तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि आपके लिए, आप में ही उनकी खुशी है, आप में ही वो सक्सेस देखते हैं, आप में ही वो रहना चाहते हैं, आपके साथ ही रहना चाहते हैं, ओके। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, आप बस बस पॉजिटिव बने रहिए और अपना ध्यान रखिए। अगर ये रीडिंग आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा। जनरल रीडिंग है, collective reading है, timeless reading है, ज़रूर नहीं हर बात हर किसी से रेजोनेट करे, जिससे जितना करे उतना लीजिएगा, बाकी छोड़ दीजिएगा। Thank you so much, take care all of you, bye bye.